मुझे जैसे स्कूल नहीं जा पारी क्योंकि कोरोना की विज़े से स्कूल बंध है स्कूल ने ओनलाइन पर है कि वस्ता सुरू की है लेकिन इसमे बहुत सी कठी नाया आती है जैसे इंटरनेट का स्पीड ओनलाइन कॉंटेंट पे परिवाद और अस्पस्टी करन स्कूल में जो पढ़ाई का महल होता है वो घर पे नहीं हो पाता है इसलिए मानगों का पारन करते हुए स्कूल को खोलना चाहिए जो महल स्कूल में मिल पाता हुए घर पर नहीं मिल पाता है इसलिए मानगों का पारन करते हुए स्कूल को खोलना चाहिए कि मांसे स्कूल नहीं जा पा रही हूं क्युंकि को रूदरा के वज़े से स्कूल बंद है बंद है इस्कूल द्वारा ऊंलाइन परहाई चालू की गई हैं जिसमें बहुत तरीकी करतिनाइ आती है जैसे इंटरनेट की स्पीट पड़िवारण में ओन्लाइन कंटेंट की दिक्कत स्कूल में जो पराई हो पाती है, वसे घर पे नहीं हो पाती है, इसलिए मानकों का पालन करते हुए स्कूल खोलना चाहिए धन्यवाद। कुरोना के इस काल में मेरा सरकार से निवेदन है कि स्कूलों को फिर से खोला जाए। सरकार को चाहिए कि जो जरूरी दिशा निर्देश हों वो जारी करें और उन्हें सक्ति से पालन करवा के वो उन पे स्कूलों को खोले। क्योंकि बहुत लंबे समय से स्कूल बंध होने के कारण बच्चों का पढ़ाई के पती रुजान कम होते जाए। जिसका नतिज़ा यह है कि बच्चे अब पढ़ाई से दूर भाग रहे। ऐसे में बच्चों का पुरा साल बरबाद होगा और देश का भविश्च के साथ अच्छा नहीं है। मेरा इसलिए यह मानना है क्योंकि आप जानते हैं कि ऑनलाइन क्लास जो चल रही है अभी उसकी जमीनी हकिकत क्या है। बहुत गार्जिन हैं जो एफॉर्ड नहीं कर सकते हैं स्मार्टफोन अब बहुत जगा ऐसा है कि स्मार्टफोन तो है लेकिन वो ऑनलाइन कंटेंट जो है उनको समझाने वाले उनके परिवार में इसलिए मैं सरकार से निवेदन करता हूँ कि वो जो भी ज़रूरी दिशा निर्देश हों जो भी सोशल डिस्टेंसिंग का हुए मास्क इस्तमाल का हुए उनको करके स्कूलों को खोले ताकि बच्चे पढ़ाई के प्रति फिर से उनका रुजानी जाबें दन्यवाद